प्रिय छात्र एवं छात्राओं, मैं आपका हिंदी विषय का शिक्षक महेंद्र धाकड़ और आज हम पढ़ेंगे हमारा सत्रहवां अध्याय, जिसका नाम है हंसिनी की भविष्यवाणी और जिसके लेखक हैं मनमोहन मदारिया। मनमोहन मदारिया का जन्म सन तीन सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ। आपके द्वारा रचित साहित्य में एक वासंती रात, समुद्र के किनारे, चार दीवारी, मिसेज लाल, ये सहचर आत्मा के, मेरी प्रिय व्यंग रचनाएँ, गुदड़ी का लाल, सूरज की धूप, आज की लोक कथाएँ, बाल कथाएँ इत्यादि है। लोक कथा शैली की कतिपय विशेषताओं को आत्मसात करने वाली इस कहानी में कहानीकार ने प्रजातंत्र पद्धति की प्रारंभिक अवधारणा को एक कल्पना कथा के माध्यम से प्रस्तुत किया है। एक राज्य के राजा की मृत्यु के बाद उस राज्य का मंत्री इसलिए चिंतित था कि राजा निस्संतान था, इसलिए उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं था। मंत्री की चिंता थी कि वह अब किसे राजा बनाए। हंस हंसनी के वार्तालाप से उसे यह ज्ञान मिला कि वह प्रजा को ही राज्य की बागडोर सौंपे, प्रजा के ही कुछ प्रतिनिधि तय किए जाएं और सहायता के निमित्त कुछ लोगों की सीमित बन समिति बना दी जाए। मंत्री ने इसी तरह व्यवस्था बनाई, प्रजातंत्र का वातावरण बना। कहानी की फलान्वित ही प्रजातंत्र के सुफल का वर्णन है। कहानी में कल्पना का सौंदर्य तो है ही, यथार्थ का भी दृश्यांकन है। भाषा में सहजता और प्रांजलता भी है। अब हम हमारे अध्याय हंसिनी की भविष्यवाणी को समझेंगे। किसी समय एक देश में एक राजा राज करता था। उसकी कोई संतान नहीं थी। राजा बूढ़ा हो गया था। मंत्री ने राजा को सलाह दी कि राजन, आप किसी होनहार बालक को गोद ले लें, वह आपके बाद आपका राजकाज संभालेगा। राजा बोले, भगवान नहीं चाहते कि इस देश के राज सिंहासन पर मेरे वंश का राज रहे। मैं भगवान की मर्जी के खिलाफ काम नहीं करना चाहता। देश के दूसरे सयाने लोगों ने भी राजा को समझाया, मगर राजा ने सबको यही जवाब दिया, मैं भगवान की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं करना चाहता। कुछ दिनों बाद राजा चल बसा। मंत्री जी को फिक्र हुई, अब कौन राजकाज संभालेगा, कौन राजा बने। वह खुद बहुत बूढ़े थे, राजकाज से अब वह भी छुटकारा चाहते थे, मगर इसके पहले किसी चतुर आदमी के हाथ में वह राजकाज सौंप देना चाहते थे। ऐसा चतुर आदमी आखिर कहाँ मिले, कैसे मिले, मंत्री इसी सोच में थे। उन्होंने बात राजतंत्र के समय की है, जहाँ पर राजा का बेटा ही राजा बनता था।
मंत्री इसी सोच में थे और उन्होंने कुछ चतुर सयाने लोगों से सलाह ली, पर कोई ठीक राय न दे सका। मंत्री सब तरफ से निराश हो गए, कुछ सूझ नहीं रहा था क्या करें। राजा का चुनाव साधारण काम तो था नहीं, राज्य भर की जनता के हित अनहित का सवाल था। कहीं किसी गलत आदमी को राजा चुन बैठे तो राज बर्बाद हो सकता था। मंत्री को यह सवाल नामुमकिन जान पड़ने लगा। तो क्या वह सवाल सचमुच ही नहीं सुलझा? नहीं, वह एक दिन अचानक ही सुलझ गया। उस दिन मंत्री महल के पीछे सरोवर के किनारे टहल रहे थे। वे जगह सुहावनी और सुनसान थी। मंत्री को जब कोई गहरी बात सोचनी होती थी तब वे वहीं चले जाते थे। उस दिन भी वे वहाँ नया राजा चुनने के बारे में सोचने गए थे। मंत्री जी सोच में डूबे थे कि यकायक उनके कानों में कुछ भनक पड़ी। पास ही कोई बातचीत कर रहा था। मंत्री ने सोचा, इस सुनसान जगह में कौन बातचीत कर रहा है। बातचीत की आवाज़ सरोवर के बीच से आ रही थी। मंत्री ने उसे और देखा। हंस और हंसिनी उन्हीं के बारे में बात कर रहे थे। मंत्री जी कान लगाकर उनकी बातें सुनने लगे। हंसिनी बोली, आजकल मंत्री जी बड़े उदास दिखते हैं, क्या बात है? हंस कहता है, अरे तुझे नहीं मालूम, देश के राजा नहीं रहे, वह कोई संतान नहीं छोड़ गए, तब राजा किसे चुना जाए? इसी फिक्र में बेचारे मंत्री जी उदास हैं। हंसिनी हंसकर बोली, यह तो कोई फिक्र की बात नहीं है, मंत्री जी इतनी सी बात के लिए परेशान है। फिर हंस कहता है, वाह, यह छोटी सी बात कैसे हुई? नया राजा चुनना क्या हंसी मजाक या हंसी का खेल है? फिर हंसिनी कहती है, मैं कब कहती हूँ कि यह हंसी खेल या छोटी बात है, मगर इसका तो एक सीधा उपाय है। हंस बोला, सो क्या? हंसिनी क्या कहती है? सरोवर के किनारे बैठे मंत्री सुनने के लिए चौकन्ने हो गए। हंसिनी कहती है, इसका उपाय यही है कि जिसका यह देश है उसको ही इसका राजकाज संभालने दिया जाए। हंस बोला, देश अभी तक तो राजा का था, मगर अब वह नहीं रहा, वह अपना कोई वारिस भी नहीं छोड़ गया है। ऐसी हालत में हंसिनी हंसते हुए बोली, तुम भी अनाड़ियों जैसी बातें करते हो। न्याय की बात कहो, देश असल में किसका है? देश का असली मालिक कौन है, राजा या प्रजा? हंस कुछ सोचकर बोला, देश की असल मालिक तो प्रजा है, देश तो उनका ही है। हंसिनी बोली, हाँ, यही न्याय की बात है। मंत्री जी को चाहिए कि वह प्रजा के हाथ में राजकाज सौंप दे। हंस बोला, मगर यह कैसे हो सकता है? प्रजा में तो लाखों लोग हैं, राजकाज संभालने के लिए तो कुछ आदमी ही चाहिए। हंसिनी बोली, ठीक है, प्रजा अपने में से कुछ होशियार आदमियों को चुने, वे प्रजा की तरफ से राजकाज करें, राजकाज संभालें।
राज की मालिक तो प्रजा ही है, वह रहेगी। कुछ लोग उसके मुखिया बनकर काम करेंगे। यदि ठीक काम न करे तो प्रजा उन्हें हटाकर दूसरे आदमी चुन ले। इसमें क्या अड़चन है? हंस बोला, अड़चन तो कोई नहीं है, आसान बात है। लोग ठीक तरह से समझ लें अगर इसे, तो इससे राज का बड़ा हित होगा। हंस हंसिनी की इन बातों से मंत्री को राह सूझ गई। उनकी एक बड़ी फिक्र मिट गई। उन्होंने हंस हंसिनी की बातों के मुताबिक काम किया। देश में एक विचार सभा कायम की गई। उसमें तीन सौ आदमी थे। ये आदमी प्रजा ने चुने थे। देश की आबादी तीन करोड़ थी। एक लाख आबादी में से एक आदमी चुना गया। इस तरह विचार सभा में प्रजा के जाने माने आदमी थे। विचार सभा के तीन सौ आदमियों ने अपना एक नेता चुना। वह आदमी देश का मुखिया हुआ। उसने ही पुराने राजा का काम संभाला। अपनी मदद के लिए उसने विचार सभा में से ही चार आदमी और चुन लिए। वे पाँच लोग मिलजुल कर राजकाज चलाने लगे। उनके कामों पर विचार सभी की निगरानी रहती थी। विचार सभा राज चलाने के कानून भी बताती थी। इस तरह देश में नए ढंग से राज होने लगा। यह बंदोबस्त प्रजा के लिए बड़ा हितकारी हुआ। प्रजा पहले कभी उतनी सुखी और धनी नहीं रही थी जितनी इस नए ढंग के राज में सुखी रही। अब पुराने मंत्री को भी राजकाज से छुटकारा मिल गया था। वह अपने महल में ही आराम से रहने लगा। एक दिन वह फिर महल के पीछे सरोवर के किनारे गए। वहाँ उन्होंने हंस हंसिनी को फिर बातचीत करते हुए सुना। हंस कह रहा था, अरे तूने सुना अपने देश में प्रजा का ही राज कायम हो गया है। हंसिनी बोली, तो इसमें अचरज की क्या बात है? आज नहीं तो कल यह तो होने वाला ही था। जिसका देश वही राजा। मंत्री जी ने यह बहुत अच्छा काम किया। देखना अब धीरे धीरे दूसरे देशों में भी ऐसा ही राज कायम होगा। यही अच्छे ढंग का राज है। हंस बोला, भगवान करे तेरी बात सच हो। मंत्री ने संतोष की सांस ली। मन ही मन बोले, आखिर वक्त तो मुझसे एक न्याय का काम हुआ। ईश्वर दूसरे देश वालों को भी ऐसे ही समझा दे। कुछ दिनों बाद बूढ़े मंत्री स्वर्ग सिधार गए, मगर उन्होंने जो नए ढंग का राज चलाया था वह बहुत फला फूला। हंसिनी की भविष्यवाणी सच्ची हुई। दूसरे देशों में भी उस ढंग का राज फैला। इस ढंग के राज को आज प्रजातंत्र के नाम से पुकारा जाता है। प्रजातंत्र अर्थात जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है। इस प्रकार हमारी यह बहुत ही अच्छी कहानी पूरी होती है।